एक समया की बात है एक गाओं में चंदन नाम का एक लड़का रहता था जो रोज अपनी बक्रियां जंगल में चराने के लिए लेके जाया करता था और बाकी गाओं बाले भी उसके साथ अपनी बक्रियों को भेज दिया करते थे और उसको महिने दर महिने पैसे दे दिया करते थे और ऐसे उस लड़के का परिवार उसी की कमाई से चलता है एक दिन वो पहले की तरह जंगल में बक्रियां लेकर जाता है और पेक पेड़ के नीचे बैठ जाता है उसकी बक्रियां गास खाने के लिए इदर उदर चले जाती है और सोचता है कि मैं गाओं बालों को बेवकू बनाता हूँ मेरा भी टेमपास हो जाएगा और वो क्या करता है एक उच्ची पहाड़ी के उपर खड़ा होकर गाओं की तरह मूँ करके आवाज लगाता है अरे बचाओ रे बचाओ बेडिया मेरी बक्रियों को खा रहा है और सभी गाओं बाले उसकी बात सुनकर अपने घर से कोई ना कोई हत्यार लेकर जंगल की तरह बागते हैं और उस लड़के के पास पहुंचते हैं और देखते हैं वो उची उची हस रहा था और गाओं बाले बोलते हैं अरे तुने तो बोला था कि बेडिया आ गया है बचाओ और तू हस रहा है और लड़का बोलता है कि अरे मैंने तो मजाक मजाक में बोल दिया और आप लोग भागे आगे गाओं बाले उसकी बात सुनकर अपने घरों घर में चले जाते हैं और मन मी हर मन में उस लड़के को गालियां भी देते हैं और ऐसे ही दूसरा दिन आता है वो लड़का वैसे फिर गाओं बालों की तरफ मूँख करके उची-ची वाजे लगाने लग जाता है और उसी तरह गाओं बाले फिर उसकी अवाज सुनकर बापस उधराते हैं तो देखते हैं कि वो लड़का फिर हस रहा था और गाओं बाले उस लड़के को डाटते हैं और बोलते हैं कि अरे तू ऐसे क्यों करता है हमें लगा कि सच में ही बेडिया तेरी बक्रियां खा जाएगा और तेरे पास कुछ है भी नहीं है अपना गर चलाने के लिए तो गाओं बाले अपने अपने गर में चले जाते हैं और एक दिन दवारा फिर वो बक्रियां लेकर जंगल में जाता है इस बार वो लड़का अपनी बक्रियों को जंगल में अंदर तक ले जाता है और उस दिन सच में एक खुंखार भेडिया उसकी बक्रियों के उपर हमला कर देता है और वो लड़का गाउं की तरफ मूँ करकर आवाज लगाता है कि बेडिया मेरी बक्रियों को मार रहा है बचाओ तो गाउंबाले उसकी आवाज सुनते हैं और बोलते हैं कि ये तो पहले की तरह मजा कर रहा है कोई भी गाउंबाला उसकी बक्रियां बचाने नहीं आता है और बेडिया एक एक करके उसकी पूरी बक्रियों को मार देता है और लड़का देखता ही रह जाता है और सोचता है कि कास मैंने गाउंबानों को बेवकुप ना बनाया होता तो आज मेरी बक्रिया ने नहीं मरना था